Hello friends, welcome to my YouTube channel exam के दीवाने। आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज हम आपके लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल 2019 के बारे में बताएंगे, जो सभी एग्जाम्स में बहुत पूछे जाते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अपने व्हाट्सएप और Facebook ग्रुप पर भी शेयर कीजिएगा। तो देर ना करते हुए चले स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, गृह मंत्री कौन नियुक्त किए गए? तो गृह मंत्री हैं अमित शाह। तो अमित शाह को गृह मंत्री का पद दिया गया है। नेक्स्ट है, रक्षा मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो रक्षा मंत्री हैं हमारे राजनाथ सिंह, इनको रक्षा मंत्री का पद दिया गया है। नेक्स्ट है, वित्त मंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो इस, इसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो इसका है वित्त मंत्री हमारे निर्मला सीतारमण, तो इसका होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, विदेश मंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो विदेश मंत्री नियुक्त किया गया है डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर। तो डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर को विदेश मंत्री नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़क परिवहन और राज मंत्रालय किसे दिया गया है? तो सड़क परिवहन और राज मंत्रालय दिया गया है नितिन जयराम गडकरी को। तो इसका होगा ऑप्शन नंबर बी। सड़क परिवहन और राज मंत्रालय किसे दिया गया है? तो वो है नितिन जयराम गडकरी। नेक्स्ट है, रसायन और उर्वरक मंत्रालय किसे दिया गया है? तो रसायन और उर्वरक मंत्रालय दिया गया है हमारे डी वी सदानंद गौड़ा को। रसायनिक और उर्वरक मंत्रालय किसे किसे दिया गया है? D V Sadananda Gowda. Next है, रेल मंत्रालय किसे दिया गया है? तो रेल मंत्रालय हमारे पीयूष गोयल जी को ही दिया गया है। पिछली बार भी यही थे रेल मंत्री और अब भी ये रेल, रेल मंत्री पीयूष गोयल ही हैं। तो नेक्स्ट है, पेट्रोलियम और गैस प्राकृतिक पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय किसे दिया गया है? तो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय दिया गया है धर्मेंद्र प्रधान को। किसे दिया गया है? धर्मेंद्र प्रधान को। नेक्स्ट होगा, सूचना और प्रसारण मंत्रालय किसे दिया गया है? तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय दिया गया है प्रकाश जावड़ेकर जी को। तो और इनको इसके साथ और क्या क्या दिया गया है? तो इनको इसके साथ पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन भी प्रकाश जावड़ेकर जी को ही दिया गया है। नेक्स्ट होगा, अल्पसंख्यक मामलों का मंत्रालय किसे दिया गया है? तो अल्पसंख्यक मामलों का मंत्रालय दिया गया है मुख्तार अब्बास नकवी जी को। किसे दिया गया है? मुख्तार अब्बास नकवी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन मंत्रालय किसे दिया गया है? तो पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन दिया गया है गिरिराज सिंह जी को। किसे दिया गया है? गिरिराज सिंह जी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपभोक्ता मामले खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय किसे दिया गया है? तो उपभोक्ता मामले और खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय दिया गया है राम प्रकाश रामविलास पासवान जी को। किसे दिया गया है? रामविलास पासवान जी को। नेक्स्ट है, कानून और न्याय मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो कानून और न्याय मंत्री चुने गए हैं रविशंकर प्रसाद। कौन चुना गया है? रविशंकर प्रसाद। नेक्स्ट है, कृषि और किसान कल्याण कल्याण मंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। नेक्स्ट है, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हैं हर हरसिमरत सिमरत कौर बादल। कौन है? हरसिमरत कौर बादल। नेक्स्ट है, महिला और बाल विकास मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो महिला और बाल विकास मंत्री नियुक्त की गई हैं स्मृति ईरानी। ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो इसे आप अच्छे से याद कर लीजिए। नेक्स्ट है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री चुने गए हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। कौन चुना गया है? डॉक्टर हर्षवर्धन। नेक्स्ट है, जनजातीय मामलों के मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो जनजातीय मामलों के मंत्री चुने गए हैं अर्जुन मुंडा। कौन चुना गया है? अर्जुन मुंडा। नेक्स्ट है, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन चुने गए हैं? तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री नियुक्त किए गए हैं थावरचंद गहलोत। कौन चुना गया है? थावरचंद गहलोत। नेक्स्ट है, मानव संसाधन विकास मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो मानव संसाधन और विकास मंत्री चुने गए हैं रमेश पोखरिया। किसे चुना गया है? रमेश पोखरियाल, सॉरी रमेश पोखरियाल। नेक्स्ट है, कोयला मंत्री, खान मंत्री और संसदीय मामलों के मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो इसे आप अच्छे से देख लीजिएगा। तो कोयला मंत्री और खान मंत्री और संसदीय मामलों के मंत्री हैं प्रहलाद जोशी। कौन नियुक्त किया गया है? प्रहलाद जोशी। नेक्स्ट है, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री चुने गए हैं महेंद्र नाथ पांडे। कौन चुना गया है? महेंद्र नाथ पांडे। नेक्स्ट है, भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्री चुना गया है अरविंद गणपत सावंत जी को। किसे चुना गया है? अरविंद गणपत सावंत जी को। नेक्स्ट है, जल शक्ति मंत्री कौन नियुक्त किया गया है? तो जल शक्ति मंत्री कौन नियुक्त किया गया है? ये है गजेंद्र सिंह। कौन नियुक्त किया गया है? गजेंद्र सिंह।
सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। एंड अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe करना ना भूलें। Thank you. जय हिंद।